Good morning everyone. Good morning. देखिए, आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वो हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत महत्वपूर्ण विषय है। क्यों? क्योंकि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब किंग बनती है ना, वो केवल एक ही चीज़ से बनती है, वो है sales. लेकिन sales के पीछे बहुत बड़ा नेटवर्क होता है जो नेटवर्क काम करता है, और उस नेटवर्क में lead जनरेट करने के लिए एक marketing की टीम होती है जो leads लेकर आती है। अब वो जो leads होती है ना, वो अलग-अलग तरह की होती है। अगर हम sales में sales के वॉल्यूम को बढ़ाना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए जो भी lead हमारे पास आई है वो आई कहाँ से है, है ना। lead के अलग-अलग सोर्सेज होते हैं। अगर किसी भी टेलीकॉलर को, किसी भी पर्सन को किसी lead को follow करने के लिए दिया जाए तो उसको अगर यही नहीं पता होगा ये lead आई कैसे है, तो उसके बात करने का तरीका भी उतना बेहतर नहीं होगा जितना बेहतर होना चाहिए। इसीलिए सबसे पहले अगर आप एक बेस्ट टेलीकॉलर या बेस्ट कंसल्टेंट या बेस्ट sales या बेस्ट marketing एग्जीक्यूटिव बनना चाहते हैं, अपनी फील्ड के मास्टर बनना चाहते हैं ना, तो सबसे पहला काम है वो आपको अपने ऊपर काम करना है। और वो काम क्या है? आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, आपके बात करने का तरीका, आपका कॉन्फिडेंस, आपके प्रोडक्ट की नॉलेज। जब ये सारी चीज़ आपके पास होंगी तभी आप बेहतर तरीके से अपनी कंपनी में, अपनी टीम में, अपने साथियों के साथ परफॉर्म कर पाएंगे। कि जब आप डेटा को follow करेंगे तो बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें हैं जिसको आपको ध्यान में रखना है। नंबर वन, आपका पर्सनल माइंडसेट कैसा भी हो, उससे आपके business या आपके प्रोफेशन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। बहुत सारे लोग घर से आए हैं, मान लीजिए कोई रास्ते में कोई किसी से कहा सुनी हो गई, फैमिली से कोई बात हो गई, किसी से कोई मनमुटाव हो गया, या किसी बात को लेके मूड अपसेट हो गया, वो आपका पर्सनल, वो आपकी पर्सनल बात थी, उसका इंपैक्ट आपके प्रोफेशन पर नहीं आना चाहिए। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले जब आप Client से बात करें तो उसको प्रॉपरली ग्रीट करें कि नमस्कार, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग, मैं सर मेटास लाइफस्टाइल कंपनी से बोल रही हूँ, या मैं संध्या ग्रुप ऑफ मेडिसिटी से बोल रही हूँ, या जो आपकी कंपनी है उस कंपनी के नाम को रिप्रेजेंट करते हुए कि मैं इस कंपनी से बोल रही हूँ। फाइन। फिर उसके बाद मैं भी आपको बता रहा हूँ, कॉल जब आई है आपके पास, दो तरह की कॉल है, एक इनकमिंग कॉल और एक आउटगोइंग कॉल। अभी इनकमिंग कॉल की हम बात कर रहे हैं कि अगर कॉल आपके पास, आपके सर्वर पर, आपके कॉन्टैक्ट नंबर पर, आपके हेल्पलाइन नंबर पर आई है, तो सबसे पहले आप उस व्यक्ति को ग्रीट करेंगे। ग्रीट करने का मतलब हो गया उसको एक तरह से ये महसूस कराएंगे कि आप एक प्रोफेशनल वेल ऑर्गेनाइज्ड कंपनी के किसी रिप्रेजेंटेटिव से बात कर रहे हैं। फाइन। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्या है, जब किसी व्यक्ति ने आपको कॉल किया है तो उसके माइंड में कुछ होगा इसीलिए कॉल किया है, मतलब उसके कुछ प्रश्न होंगे। अब किसी का कॉल आया और आप अपनी बात कहना शुरू कर दें, तो इसका मतलब कॉल आपने नहीं किया, उस व्यक्ति ने आपसे बात करने के लिए कॉल किया है। तो लिसन केयरफुली। सबसे पहले किसी भी क्वेश्चन का, किसी भी प्रोडक्ट का, किसी भी सर्विस का, किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने से पहले, बहुत से लोग क्या करते हैं कि अगर किसी व्यक्ति ने एक बात कही है ना, कहते हैं हाँ हाँ अच्छा मैं समझ गया, मैं इसको बताता हूँ आपको। कह रहे नहीं नहीं मेरा कहने का मतलब ये नहीं है। Client कई बार बोलता है ना, नहीं नहीं आप पहले मेरी बात सुन तो लो।
ऐसा मौका उसको नहीं देना। सबसे पहले लिसन केयरफुली, बहुत सावधानी से उसकी बात को सुने। Fine, listen carefully. जब आप उसकी सारी बात को अच्छे से सुन लेंगे और सुनते समय ना उस व्यक्ति को ये महसूस होना चाहिए कि आप उसकी बात में इंटरेस्ट ले रहे हैं। एक नहीं हाँ हाँ बोलो ना, अरे सुन तो रहा हूं या सुन तो रही हूं, बताओ तो हो। ये एक नेगेटिव एटीट्यूड है। आपको लिसन केयरफुली का मतलब है आपको ऐसे रिस्पॉन्ड करना है कि उसकी बात में आपको इंटरेस्ट आ रहा है और जो बात वो कहना चाह रहा है वो आप अच्छे से समझ रहे हैं। जी हाँ जी, अच्छा अच्छा, मतलब किसी बात पर आपको आश्चर्यचकित तरीके से बोलना है, अच्छा जी सर, हाँ जी। पूरी बात को अच्छे से सुनो और ध्यान रखो जिस समय आप किसी बात को सुन रहे हैं क्लाइंट की, आपके पास डायरी, पैड, नोटपैड होना चाहिए और पेन होना चाहिए। अगर कोई बात आप भूल ना जाएं, अगर बात कम्युनिकेशन में लंबी चल रही है तो आप उसको नोट करें कि उस व्यक्ति ने क्या क्या पॉइंट बोले हैं, पॉइंट टू पॉइंट नोट कर लें। क्योंकि जब आप सॉल्यूशन बताएंगे, अगर उसने छह बातें बोली हैं तो छह की छह आपको याद नहीं रहेंगी। जब तक आप ध्यान से सुनेंगे नहीं तब तक आप सही से लिख भी नहीं पाएंगे। इसीलिए सबसे पहले लिसन केयरफुली और सारे पॉइंट्स को एक एक करके नोट करो। नोट करने के बाद अगर आपके पास उनके हर एक सवाल का पर्टिकुलर जवाब है तो एक एक सवाल का एक एक स्टेप बाय स्टेप जवाब दें। और जब आप किसी को बोलते हैं हाँ सर आपने मुझसे छह बातें पूछी हैं, अगर आप मुझसे कुछ बात पूछो और मैं गिन के बता दूं कि आपने मुझसे इतनी बात पूछी है, तो सामने वाले व्यक्ति को सबसे पहले कॉन्फिडेंस क्या आता है कि इन्होंने मेरी बात को ध्यान से सुना है। यस और नो? और जब ये कॉन्फिडेंस आता है कि आपने मेरी बात को ध्यान से सुना है, तो मैं विश्वास मान लेता हूं कि आप मुझे सही सॉल्यूशन देने वाले हैं। और अगर मैं कहूं कि आपने सर छह बातें मुझसे पूछी हैं, नंबर वन, जब आप एक एक करके उसका जवाब देते हैं तो उस व्यक्ति पर प्रभाव और ज़्यादा पड़ता है कि भाई ये वो बंदा है जिसने मेरी बात को अच्छे से समझ लिया है। एक्सप्लेन एवरीथिंग। अभी यहाँ बेनिफिट लिखा है, बेनिफिट की बात हम जब करेंगे जब आप कोई बात उसको समझा रहे होंगे, है ना, जब आप प्रोडक्ट सेलिंग कर रहे होंगे। लेकिन अगर किसी व्यक्ति ने आपको कोई बात बताई है तो पहले उसकी बात को ध्यान से सुने और एक एक करके नंबर वाइज उसके बताए गए प्रश्न को दोहराते हुए उसका जवाब दें कि सर आपने ये प्रश्न पूछा था तो उसका एक जवाब ये है, उसका हमारी कंपनी में ये सॉल्यूशन है। प्रोवाइड सॉल्यूशंस या एक्सप्लेन बेनिफिट कि आपने इस प्रोडक्ट के बारे में पूछा था, उसमें प्रोडक्ट का ये आपको बेनिफिट है। देखो दो बातें हैं, एक है एडवांटेज ऑफ प्रोडक्ट और एक है बेनिफिट टू द client. ध्यान से समझिएगा, एडवांटेज ऑफ प्रोडक्ट और बेनिफिट टू द client दोनों बात लगभग एक है, पर दोनों का मीनिंग बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। कैसे? आपके प्रोडक्ट की क्या खासियतें हैं, तो एक कंपनी का व्यक्ति तो अपनी चीजों की खासियत बताएगा ही, लेकिन आपके प्रोडक्ट से ग्राहक को क्या लाभ है, क्या बेनिफिट है, दोनों बातें एक ही हैं पर दोनों को कन्विंस करने का तरीका बदल जाता है। आप अपने प्रोडक्ट की कहानी बताते रहो, उसमें किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है। आपके प्रोडक्ट के उस बेनिफिट से, उस एडवांटेज से क्लाइंट को क्या बेनिफिट होता है वो ये सुनना चाहता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग मॉड्यूलर किचन बनाते हैं। हमारे मॉड्यूलर किचन में क्या होता है कि भाई अगर कोई वुड क्लाइंट ने पूछा मैं स्टील किचन क्यों लगवाऊं, तो हमने बताया क्योंकि सर स्टील किचन जो है ना, ये नहीं कि स्टील नहीं हाइजीनिक प्रोडक्ट है, बहुत बढ़िया क्वालिटी है, टर्माइट फ्री है। उसको ये बताना है कि सर जो आप वुड किचन लगाते हैं ना, वो छः महीने में एक साल में टर्माइट से ख़राब हो जाती है, तो आपका सारा इन्वेस्टमेंट वेस्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप स्टेनलेस स्टील किचन लगाएंगे तो इसमें टर्माइट नहीं लगेगा, जिसकी वजह से आपका प्रोडक्ट ड्यूरेबल रहेगा, तो आपको वैल्यू फॉर मनी मिलने वाली है। देखो अगर मैं ये कहूँ कि स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन है और ये टर्माइट प्रूफ है, बहुत हाई क्वालिटी है, उस हाई क्वालिटी से ग्राहक को क्या फायदा होगा ये समझ में आना चाहिए। फाइन, तो मैंने क्या कहा, एक्सप्लेन बेनिफिट नॉट एडवांटेज. आपके प्रोडक्ट की आपको एडवांटेजेस एक्सप्लेन नहीं करनी, बेनिफिट समझाना है, उससे ग्राहक को क्या फायदा होगा। Next, be polite and confident. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप इनकमिंग कॉल अटेंड करें या आप आउटगोइंग कॉल करें। बी पोलाइट, आपके शब्दों में ना मिठास होनी चाहिए। ग्राहक कितनी भी बार, अगर आपको चेक करना है ना, आप एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन किसी के customer केयर में कॉल करें और उनको बताएं कि सर मेरे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो उसको ये बात पता है कि नेटवर्क आ रहा था तभी मुझसे बात हो रही है। आप अपने फ़ोन से टेली, आप अपने फ़ोन से कॉल करके उसको बता रहे हैं कि मेरे फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो वो समझ गया ठीक है अभी तो आ रहा है ना, हो सकता है कई जगह पर ना आ रहा हो, वो बात समझ गया है। लेकिन वो कभी नहीं कहेगा अच्छा नेटवर्क नहीं आ रहा, नेटवर्क नहीं आ रहा तो आप मुझसे बात कैसे कर रहे हैं, अरे आ तो रहा है तभी तो आपकी कॉल मुझे मिली है। आप ये फिर वो समझ जाएगा। उसका कहने का मतलब ये कि सर नेटवर्क नहीं आ रहा का मतलब मेरे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है। आप उसको टोंट नहीं करेंगे, अच्छा नेटवर्क नहीं आ रहा, कॉल वैसी मिल गई आपकी हमारी, बताओ क्या प्रॉब्लम है। सोचो जब एक बंदा जो लगातार एक ही सवाल का सोल्यूशन जानता है, उसके बावजूद भी आपकी बात से इरिटेट नहीं हो रहा। फाइन, आप 36 बार बता रहे हो मेरे लास्ट वाले रूम में जाके नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो ना तो वो सिम की प्रॉब्लम है ना मोबाइल की प्रॉब्लम है, हो सकता है उस एरिया में सिग्नल ही नहीं है, फिर भी वो आपको गलत नहीं बोलेगा कि सर आप एक बार ऐसे ट्राई करें, आप एक बार ऐसे ट्राई करें। हो सकता है सर उस एरिया में सिग्नल नहीं होगा, आप किसी दूसरी जगह ट्राई करें, फिर भी वो बाद में कहेगा सर आपका नेटवर्क काम कर रहा है तभी आपकी कॉल मुझसे कनेक्ट हो पाई है। समझ रहे हैं बात को? मेरा कहने का मतलब है कभी भी ऐसा रूड एटीट्यूड ना दिखाएं जिसकी वजह से ग्राहक आपके नंबर को कट कर दे। फाइन, अगर आपके नंबर को कट कर दिया इसका मतलब आपकी कंपनी के प्रोडक्ट को या सर्विस को रिजेक्ट कर दिया। आपकी कंपनी कितनी भी बेहतर हो, भविष्य में आपसे कॉन्टैक्ट नहीं करेगा वो।
तो इसीलिए बी पोलाइट, सबसे पहले बिल्कुल शांत प्रिय तरीके से उस व्यक्ति से बात करें और कॉन्फिडेंस के साथ करें। बहुत सारे लोगों का ना कॉन्फिडेंस क्या होता है, जब ग्राहक बात करता है ना और जरा भी वो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू पर बात करे, जरा भी वो अपने आप को ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करे या उसको नॉलेज हो, दोनों अलग बातें हैं, ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करे या उसको एक्चुअल में नॉलेज हो, तो हमारा कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है। तो आप एक बात को ध्यान रखें कि आप जिस कंपनी के साथ हैं वो कंपनी आपके ऊपर कॉन्फिडेंट है, आप जो भी बात कहेंगे कंपनी आपको सपोर्ट करेगी। एंड बी कॉन्फिडेंट कि आप जो बता रहे हैं ना वो आपके प्रोडक्ट की फुल फ्लैश नॉलेज है, आप सबसे बेहतर तरीके से उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं और ऐसे एक्सप्लेन कर रहे हैं जैसे कोई और नहीं कर सकता। नेक्स्ट, ये कब पॉसिबल है कि आप इतने कॉन्फिडेंट रहेंगे कि आप कोई बात बता रहे हैं तो आपको इस बात का पूरा विश्वास है कि मैं ही सबसे बेस्ट बता रहा हूं? वो कब होगा?
जब हमें खुद नॉलेज होगी तब।
जब आपको प्रोडक्ट या सर्विस की फुल नॉलेज होगी। नेक्स्ट लिखा है have full knowledge of the product और सर्विस। आपका जो भी प्रोडक्ट या सर्विस है उसकी पूरी नॉलेज आपको होनी चाहिए। और ये पूरी नॉलेज कैसे होगी? ऐसे नहीं है कि आपने कोई कंटेंट पढ़ा आपको नॉलेज हो जाएगी, आपने कंपनी से एक दिन training ली नॉलेज हो जाएगी, दो दिन training ली नॉलेज हो जाएगी। कंपनी जितने भी साल आप काम कर रहे हैं ना, रेगुलर आपकी training चल रही है, पर बशर्ते आप इस बात को महसूस करें कि पिछले एक दिन से लेकर छः महीने तक में भी आपने जो चीज़ों को सीखा है, सातवें महीने भी वो सवाल आएंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुने हैं। इसका मतलब every day we learn something new, हम रोजाना जीवन में कुछ ना कुछ नया सीखते हैं। और एक और आपको बात बताता हूं, जीवन में आप कितने भी वर्ष के हो जाएं, हर रोज आपके सामने एक नई चीज आती है। अगर विश्वास ना हो तो मैं प्रूव कर देता हूं, क्या आप में से किसी ने इन दूसरे व्यक्तियों को पहले कभी देखा था? आप तो कहेंगे मेरी तो 45 साल की एज हो गई, मैंने तो देख मैंने तो सब कुछ देखा है। आपने अपने साथ वाले पड़ोसी को नहीं देखा जिंदगी में पहले कभी? देखा है इनमें से पहले कभी किसी को एक दूसरे को? नहीं ना। Every day we learn something new and every day we meet with new people. ऐसे ही जिस व्यक्ति से आपने फोन पर बात करी है, पूरी जिंदगी में आपने उससे पहले आज तक बात नहीं की थी। अब आप पहली बार बात कर रहे हैं और कॉन्फिडेंस से कर रहे हैं, वो कब होगा? जब आपके पास आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज की फुल एक्सप्लेन्ड नॉलेज होगी। और knowledge is not like a injection कि आपने इंजेक्ट किया और आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। Every day you are learning something new. हर रोज आप कुछ ना कुछ नया सीख रहे हैं और सीखते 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 आप अनुभवी व्यक्ति हो जाएंगे, बशर्ते आपके अंदर सीखने की योग्यता। और जिसने सीखने के बारे में सोच लिया ना कि मैं परफेक्ट हूं, समझ लीजिए उसका ग्राफ वहीं से डाउन होना शुरू हो जाएगा। परफेक्शन कभी भी नहीं हो सकता। हाँ, एक्सपर्ट आप हो सकते हैं, लेकिन एक्सपर्टीज को भी और आगे हासिल किया जा सकता है। Next, solve conflict. अब कॉन्फ्लिक्ट क्या है? बहुत सारे प्रश्नवाचक सवाल ऐसे आते हैं या बहुत सारी समस्याएं ऐसी आती हैं जिसका सॉल्यूशन customer आपसे चाहता है। जैसे मैंने एक एग्जांपल बताया कि भाई मेरी किचन थी, दीमक लग गई, खराब हो गई, उसका सॉल्यूशन क्या है उसका, या आ, मैंने एक कंपनी से प्रोडक्ट लिया था, उस प्रोडक्ट में ये कमी रही, आपकी कंपनी मुझे क्या बेहतर प्रोवाइड कर सकती है, या उसके मन के कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिसका सवाल का जवाब आपको देना चाहिए, उसके जो भी दुविधाएं हैं उनको सॉल्व करना आपका काम है।
अगर आप ऑन द फोन, चाहे इनकमिंग कॉल हो या आउटगोइंग कॉल हो, आप इस दुविधा को सॉल्व कर पाएंगे तो आपकी कंपनी के प्रति उस व्यक्ति की विश्वसनीयता बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से डील मैच्योर होने के चांसेस कई गुना बेहतर होंगे। उसके बाद प्रोवाइड सॉल्यूशन। देखिए, आपने एडवांटेजेस बता दी, आपने बेनिफिट्स बता दिए, लेकिन उसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जब तक आप प्रोवाइड नहीं करेंगे तब तक वो डील क्लोज होने वाली नहीं है। इसीलिए try to provide solution of the problem. जो भी समस्या उसकी है या जो भी रिक्वायरमेंट, प्रॉब्लम का मतलब मैं खाली प्रोवाइड सॉल्यूशन का मतलब मेरा खाली प्रॉब्लम से नहीं है, रिक्वायरमेंट से भी है। उसको जो प्रोडक्ट चाहिए, जो सर्विस चाहिए, उसके उसका सॉल्यूशन आप उसको प्रोवाइड करें। एंड गाइड वेल, बहुत अच्छे तरीके से उस व्यक्ति को गाइड करें। कई बार हमारे गाइड करने में ना पॉइंट ऑफ गाइडेंस नेगेटिव होते हैं कि ये नहीं करोगे तो ये हो जाएगा, अगर ये नहीं लिया तो ये नुकसान हो जाएगा, या हमसे ही लेने में ये फायदा है। ऐसे कभी भी कोई व्यक्ति गाइड नहीं होता। Everybody know lot of things. और एक इंडस्ट्री में आप अकेले नहीं हैं, इस इंडस्ट्री में आप ही के जैसे प्रोडक्ट या सर्विसेज देने वाली बहुत सारी कंपनी है। इसीलिए ज़रूरत है आप सही तरीके से उस व्यक्ति को गाइड करें, मिसगाइड ना करें। कई बार हम एक गलती और करते हैं, क्या करते हैं कि हम कोई भी कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री के बारे में नेगेटिव बातें बोलकर उस व्यक्ति को अपने कंपनी का फेवरेबल बनाने का प्रयास करते हैं। तो ध्यान रखिए, ये सबसे बेकार स्ट्रेटेजी है किसी भी आउटगोइंग कॉल या इनकमिंग कॉल में बात करने के लिए। तरीका क्या है, आप कभी कंपेयर ना करें किसी दूसरे ब्रांड से, दूसरी कंपनी से, दूसरे प्रोडक्ट से या दूसरी सर्विस से। आप अपने बारे में बताएं। अगर वो व्यक्ति किसी दूसरे ब्रांड या दूसरी कंपनी के बारे में गलत बोल भी रहा है कि सर देखिए उसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है, पर मैं अपनी कंपनी में क्या बेहतर आपके लिए कर सकता हूं ये मैं आपको बता सकता हूं। फाइन, तो guide well and don't argue. उसकी किसी भी बात को लेकर ना बहस ना करें। कई बार ग्राहक को नॉलेज होती भी है और कई बार नहीं भी होती, लेकिन फिर भी वो आपसे ऐसे सवाल जवाब करता है कि एक तरह से वो आर्ग्यू कर रहा होता है आपसे, पर आप आर्ग्यूमेंट में कभी ना फंसें, उससे बहस ना करें। एक स्टेटमेंट बोली जाती है, customer is the king. आप यही बात मान के चलें, चाहे उसको नॉलेज हो या ना हो, क्योंकि ही इज़ अ बायर और शी इज़ अ बायर. अगर एक बायर है तो वो खरीदने का अधिकार उसके हाथ में है, तो जिसके हाथ में अधिकार है वो राजा है। तो आप कितना भी आर्ग्यूमेंट कर लें, डिसीजन कौन लेगा? वो व्यक्ति, किंग लेगा। तो अगर किंग डिसीजन लेना लेने वाला है तो उससे आर्ग्यू करके अपने रिलेशन खराब करके फायदा क्या है? आपको पता है सरकारी डिपार्टमेंट में जो जूनियर अधिकारी होते हैं वो सीनियर अधिकारी से आर्ग्यूमेंट नहीं करते। क्यों? क्योंकि ऊपर के डिसीजन लेना उनका अधिकार है, तो वो केवल उनके दिए लिए गए डिसीजंस को follow करते हैं। तो एक नियम है ये, ऐसा हर जगह नहीं होता है। बहुत सारे जूनियर इतना अच्छा एक, लेकिन आर्ग्यूमेंट में कभी भी वो चीज़ों को follow नहीं करवाते। वो बेहतर तरीके से अपनी बात को रखते हैं बिना आर्ग्यूमेंट में फंसे हुए, और अपने ऑफिसर्स को कन्विंस करते हैं। देखो दो बातें हैं, एक व्यक्ति ऊंचे पद पर है और एक उससे छोटे पद पर है, तो छोटे पद वाला व्यक्ति आर्ग्यूमेंट करके कभी भी वो काम नहीं करवा सकता, बशर्ते सही तरीके से कन्विंस करके वो काम करवाया जा सकता है, है ना। ठीक है, ये बात ग्राहक पर है क्योंकि client is a king, buyer is a king. अगर वो किंग है तो आप आर्ग्यू क्यों करेंगे? आपके आर्ग्यूमेंट को मानेगा ही नहीं, क्योंकि is a decision making, he has a decision, he has a decision making power. तो आप क्या करेंगे? आर्ग्यूमेंट नहीं करेंगे, कन्विंस करेंगे। और अगर जैसे ही वो आपकी बात से कन्विंस होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप सही समय पर डील को क्लोज करेंगे। अगर आपने कन्विंस भी कर लिया और बाद में छोड़ दिया तो वो डील एक तरह से क्लोज होने की संभावना तक पहुंच के कई बार छूट जाएगी। इसीलिए अपने क्लाइंट की डील को क्लोज करने से पहले उसको कन्विंस करें, और जैसे ही आप कन्विंस करेंगे तो उसका ट्रस्ट आपकी कंपनी, आपके प्रोडक्ट या आपके ब्रांड के प्रति बिल्ड हो जाएगा और उसके बाद आप आसानी से डील को क्लोज कर पाएंगे।